उपहार।
बहुत
समय पहले चीन में होमिन नामक एक राजा राज करता था। वह बुद्धिमान और न्यायप्रिय था।
बहुत
उसकी एक बेटी थी जियान। वह बहुत सुंदर थी। कई राजकुमार उससे विवाह करना चाहते थे, लेकिन राजकुमारी अभी विवाह करने की इच्छुक नहीं थी। एक दिन राजा ने राजकुमारी को बुलाकर समझाया कि उसे विवाह कर लेना चाहिए, सब काम समय पर ही कर लेने चाहिए, अन्यथा परेशानियों का सामना करना पड़ता है। राजा ने जियान के लिए अच्छा वर खोजने का प्रण किया। मातृहीना जियान पिता के आग्रह के आगे झुक गई। राजा ने पहले से ही अपने मन में तीन सुंदर, स्वस्थ तथा गुणी राजकुमार जियान के लिए सोच रखे थे। उनमें से किसी एक का चुनाव करना था। राजा ने तीनों राजकुमारों को महल में बुलाया और राजकुमारी जियान की शादी की इच्छा प्रकट की। उन तीनों में से कौन श्रेष्ठ और राजकुमारी के लिए उपयुक्त वर है, यह जानने के लिए उसने एक उपाय सोचा। उसने उनसे कहा, तुम तीनों जाओ और एक महीने बाद राजकुमारी के लिए उपहार लेकर आओ। जिसका उपहार सबसे मूल्यवान होगा उसी के साथ राजकुमारी का विवाह होगा। तीनों राजकुमार महल से चल दिए। एक महीने बाद तीनों अपने अपने उपहारों के साथ राजमहल में प्रविष्ट हुए। राजा ने प्रसन्न मन से उन तीनों का स्वागत किया। स्नान, भोजन आदि के पश्चात उसने तीनों से अपने अपने उपहार दिखाने को कहा। पहला राजकुमार एक बड़ा सा थैला हाथ में लिए था। उसने उस थैले का मुंह खोलकर राजा के पैरों के पास उलट दिया। अत्यंत सुंदर हीरे, जवाहरात और मोती जमीन पर फैल गए।
चमकते
राजकुमार ने कहा, महाराज, मेरी तरफ से ये मूल्यवान रत्न राजकुमारी को अर्पित हैं। मैंने इन्हें दूर दूर के देशों से खोजा है। रत्न देख राजा मुस्कुराने लगा, किंतु उसने कहा कुछ नहीं। उसने दूसरे राजकुमार से पूछा, राजकुमार, तुम क्या लाए हो जियान के लिए? राजकुमार ने एक बंदूक निकालकर राजा के सामने रख दी और कहा, महाराज, यह अपने सब शत्रुओं को हरा सकती है। यह बंदूक राजकुमारी को संसार की सबसे शक्तिशाली रानी बना सकती है। अब राजा ने तीसरे राजकुमार वह खाली हाथ महल में आया था और उदास था।
की ओर देखा।
राजा ने पूछा, राजकुमार, तुम्हारा उपहार कहाँ है? राजकुमार हाथ जोड़कर बोला, मैं क्षमा चाहता हूँ महाराज, मैं राजकुमारी के लिए कुछ भी ना ला सका। राजा क्रोधित होकर बोला, तुम जियान का अपमान करना चाहते हो? राजकुमार नतमस्तक हो गया। महाराज, इतनी धृष्टता मैं कैसे कर सकता हूँ? आप कृपा कर मेरी बात सुनिए। राजा बोला, ठीक है, बोलो। राजकुमार कहने लगा, महल से निकलकर मैं आगे बढ़ा तो एक आदमी सड़क पर पड़ा
करहा रहा था। वह बहुत बीमार था।
मैंने उसे अपनी पीठ पर लादा और एक वैद्य के पास ले गया। वैद्य जी ने उसका उपचार किया। कई दिन बाद उसे होश आया। उसने अपने घर का पता बताया और मैं उसे वहाँ ले गया। भूख से बिलखते उसके तीन छोटे छोटे बच्चे और रोती तड़पती उसकी पत्नी। मुझसे यह सब सहन नहीं हुआ। मुझे
उन पर बहुत तरस आया।
मेरे पास पैसे नहीं थे। मेहनत मजदूरी करके कुछ पैसे मिले, उसी से मैंने उस परिवार का पेट भरा। उस बीमार आदमी के इलाज का खर्च भी मुझे ही देना पड़ा। मैंने कई दिन तक कड़ी मेहनत कर उनकी देखभाल की। भगवान की कृपा से
वह आदमी अब पूरा।
ठीक हो गया है और काम पर जाने लगा है।
मैं बहुत।
संतुष्ट हूँ कि मैंने एक दुखी और निर्धन परिवार की मदद की, किंतु अफसोस मुझे यह है कि पूरा महीना मैं इसी में लगा रहा और राजकुमारी के लिए कोई उपहार ना ला सका। अब जैसा उचित समझे करें। राजकुमार ने नजरें झुका ली। राजा की आंखों में खुशी के आंसू छलकने लगे। उसने राजकुमार के दोनों हाथ अपने हाथों में लिए और कहा, इन हाथों में पड़े छाले संसार का सबसे मूल्यवान उपहार है। ये प्रमाण है कि तुमने दुखी और निर्धन लोगों की सहायता की है। निस्वार्थ भाव से उनकी सेवा करना तुम्हारा एक असाधारण कार्य है। मेरी बेटी के लिए तुम ही सबसे उपयुक्त वर हो। मैं अपनी बेटी का हाथ तुम्हें सौंपता हूँ। यह कहकर राजा ने राजकुमार को गले से लगा लिया। राजकुमारी जियान भी इस राजकुमार से प्रभावित हो गई। अतः राजा ने दोनों की शादी कर दी।